देश के पश्चिमी प्रांत राजस्थान में चालू माह फरवरी के प्रथम सप्ताह में हुई बारिश से रबी फसलों को फायदा हुआ और इसका उत्पादन बेहतर होने की उम्मीद बढ़ गई। व्यापार विश्लेषकों का मानना है कि इस वर्षा से रबी फसलों के उत्पादन में 5 से 15 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हो सकती है। उल्लेखनीय है कि राजस्थान देश में sarson तथा जौ का सबसे प्रमुख उत्पादक प्रांत है, जबकि वहां गेहूं एवं चना का उत्पादन भी बड़े पैमाने पर होता है। वह केंद्रीय पूल में गेहूं का अच्छा योगदान देता है। जानकारों के अनुसार अगर राजस्थान में अगले 10 से 15 दिन के अंदर एक और बारिश हो जाती है तो रबी फसलों के उत्पादन में और भी बढ़ोतरी होने की उम्मीद बन जाएगी, लेकिन उसके बाद यदि भारी वर्षा हुई तो फसलों को नुकसान हो सकता है। जयपुर के कारोबारियों का कहना है कि हाल की वर्षा गेहूं एवं जौ की फसल के लिए काफी लाभदायक साबित हो रही है और इसके उत्पादन में 10 से 15 प्रतिशत तक की वृद्धि हो सकती है। अगले महीने मार्च से राजस्थान में इन दोनों फसलों की कटाई तैयारी आरंभ होने वाली है और ऐसी स्थिति में अगले 10 दिनों के अंदर एक या दो बारिश हो जाए तो फसलों की हालत काफी बेहतर हो जाएगी, लेकिन उसके बाद की वर्षा हानिकारक होगी। राजस्थान कृषि विभाग के आंकड़ों से पता चलता है कि चालू रबी सीजन के दौरान राज्य में सत्ताईस दशमलव आठ शून्य लाख हेक्टेयर से कुछ अधिक क्षेत्र में गेहूं की बिजाई हुई और इसका कुल उत्पादन एक करोड़ चार लाख पंद्रह हजार एक सौ इक्यावन टन पर पहुंच सकता है। जानकारों के अनुसार हाल की बारिश के कारण चना के उत्पादन में कम से कम पाँच प्रतिशत का इजाफा होने के आसार हैं। वहां फरवरी के अंत से इस फसल की कटाई तैयारी शुरू हो सकती है, जबकि मार्च में इसकी रफ्तार काफी बढ़ जाएगी। फरवरी में होने वाली वर्षा चना की फसल के लिए लाभदायक होगी। कृषि विभाग के अनुसार राजस्थान में इस बार चना का बिजाई क्षेत्र उन्नीस दशमलव सात शून्य लाख हेक्टेयर के करीब रहा, जबकि इसका उत्पादन तेईस लाख टन होने का अनुमान है। जहां तक sarson की बात है तो जानकारों का कहना है कि फरवरी की वर्षा से फसल की उपज दर में सुधार होगा और sarson से तेल की रिकवरी दर बढ़ जाएगी। इसमें एक से दो प्रतिशत की वृद्धि हो सकती है। राजस्थान में sarson का क्षेत्रफल इस बार करीब सैंतीस दशमलव पाँच शून्य लाख हेक्टेयर दर्ज किया गया, जबकि इसका उत्पादन बढ़कर बासठ दशमलव तीन शून्य लाख टन पर पहुंचने का अनुमान राज्य सरकार ने लगाया है। Bureau report, Market Times TV.